थाइरोइट के समस्य आज़कल आम बात हो गई है यह अदिकतर सुनने को मिल रही है थाइरोइट गले में एंट्रोक्राइन ग्लैंड है जो तितली के आकार जैसी ग्रंथी होती है यह थाइरोक्सिन नमक हार्मोन बनाती है इसके असंतुलन के कारेंट बॉडी की कार्य द्रॉमोन असंतुलन भी हो जाते हैं एक स्टडी के मुताबिक पुरुशों की तुलना में महीला में थाइरोइट विकास दस गुना जयदा हो जाता है इसमें खाना आसानी से पचने में भी परिशानी होती है जसने पेट से संबंधित परिशानी अना SHरू हो जाती है कब इस रोग में होने वाली आम दिक्कतों में से एक है लगातार कब्ज हो रही है तो थाइराइड का चेकप जरूर करवा है शरीर में प्रतिरोधक शमता कमजोर होने पर बिना दवाई के छोटे-छोटे रोगों से निजात पाना मुश्किल हो जाता है थाइराइड में प्रतिरोधक शमता कमजोर होना शुरू हो जाती है थाइराइड होने पर त्वचा में रुखापन आना शुरू हो जाता है इसे परिशानियों में स्कीन के उपर हिस्से के सेल्स डेमेज होने लगते है आराम करने के बाद भी ठकावट महसूस होना thyroid का लक्षन हो सकता है इसमें शरीर की energy कम होने लगती है और काम करने में आलस आता है